ऑलवेज welcome Sathiyo, Digital Class Hamesha aapke sath। साथियों, अपनी Fluid Mechanics and machines की सीरीज चल रही है। जो भी कंटेंट अब तक आपने पढ़ा है और आगे इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं, वो सारे नोट्स Pdf फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। जिस तरह से अपनी strength of material series complete हो चुकी है, सारे नोट्स आपको Pdf फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। आप Playlist चेक करें, स्टार्टिंग वीडियोज़ में आपको Pdf लिंक मिल जाएगी। दस बीस वीडियोज़ के अंतराल में आपको नेक्स्ट Pdf की लिंक मिलती रहेगी। हम स्टडी कर रहे हैं साथियों टरबाइंस के बारे में, तो उससे पहले हम जान लेते हैं बेसिक्स कुछ general layout of hydro power plant. किस प्रकार से हम टरबाइनों का इस्तेमाल करते हैं साथियों, किस प्रकार उन्हें चलाया जाता है। यहाँ आप देख सकते हैं रिजर्वोयर है साथियों, यहाँ पर लिक्विड भरा रहता है, जिसे जैसा कि हम वाटर इस्तेमाल करते हैं, ये किसी प्रकार से कलेक्ट होता है, बारिश के पानी से होता है साथियों, या फिर आप करते हो स्पेशल पर्पज़ के लिए। इस प्रकार से ये डैम बना हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं। इस पानी को रोकने के लिए इसमें से कुछ इस प्रकार से पाइप लगा दिया जाता है साथियों। उस पाइप को इस प्रकार से जोड़ते हुए यहाँ टरबाइनों तक फ्लूइड सप्लाई किया जाता है साथियों। यहाँ टरबाइंस लगी होती हैं और फिर टरबाइनों में फ्लूइड इस्तेमाल होकर डिस्चार्ज वाटर हो जाता है, अर्थात यहाँ से निकल जाता है, जो कि ये हाई हेड होता है इसका वाटर का, ये लो हेड पर आता है। इसकी एनर्जी यहाँ से इस्तेमाल होती हुई चली जाती है। जो ये पाइप लगा हुआ है साथियों, इसको बोलते हैं पेन, पेन स्टॉक, जिसे हिंदी में पातनाल। और जो ये यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है, ये पाइप से जुड़ा होता है, सर्ज टैंक होता है साथियों। ये आकार में बहुत बड़े होते हैं, कमरों के बराबर रूम्स की साइज होती है इनकी एक तरह से, या वाटर के बड़े बड़े स्टोरेज टैंक की तरह हो सकती है। ये क्या करता है साथियों, आपको इस प्रकार से यदि ब्रेक लगाना हो, कंट्रोल करना हो, प्रेशर चेंज आ रहा हो साथियों, तो ये एक तरह से बफर का कार्य करता है। इसमें फ्लूइड ऊपर चढ़ जाता है साथियों, यदि आप एक साथ रोक देते हैं या फिर एक साथ आपको आवश्यकता होती है तो यहीं से फ्लूइड आ जाता है। इस प्रकार से एक तरह से बैलेंस बना के रखता है। इसमें सर्ज टैंक बोलते हैं इसको, जिसको हिंदी में प्रोत्कर्ष टैंक, प्रोत्कर्ष टैंक के नाम से जाना जाता है। यदि फ्लूइड फ्लो कर रहा है डायरेक्ट इस प्रकार से साथियों और आप इसे रोक देते हैं एक साथ, तो वाटर हैमरिंग होती है एक तरह से, ये इसमें प्रेशर बहुत ज़्यादा हो जाता है, ये पाइप फट सकता है। इसलिए साथियों ये सर्ज टैंक होता है जो धीरे धीरे एक तरह से आप कहें प्रेशर को, इस एनर्जी को एब्जॉर्ब कर लेता है, आवश्यकता आने पर फिर छोड़ता है। अब टरबाइनों से आगे आप जनरेटर लगा देते हैं जो लाइट प्रोड्यूस करते हैं, जिस भी इस्तेमाल के लिए आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। एक साथियों गवर्निंग और होती है, जैसा आप देख रहे हैं यहाँ पर ये टरबाइन है, यहाँ जनरेटर लगा हुआ है, जनरेटर पर लोड होगा जनरेटर पर। अब उस लोड के अकॉर्डिंग आपको टरबाइन की स्पीड मेंटेन करनी होती है साथियों, वो गवर्निंग का कार्य होता है, जिससे आप लोड बढ़ाएँ तो स्पीड बनी रहे, लोड कम हो जाए तो फिर से स्पीड कंट्रोल की जाए। किस प्रकार होता है साथियों, यहाँ पर जो वाटर है उसकी सप्लाई या तो बढ़ाया जाएगा या कम किया जाएगा साथियों। इस प्रकार से उसे लगातार कांस्टेंट बनाए रखने के लिए गवर्निंग की जाती है।
अभी हम सिंपल लेआउट के बारे में जान रहे हैं, कौन सी चीज़ किस प्रकार इस्तेमाल कर रही है साथियों, डिटेल में जानेंगे आगे चलकर। जैसा कि टरबाइन किस प्रकार की होती है साथियों, आपको बताया था किस प्रकार इन्हें डिफ्रेंशिएट किया जाता है, कितने टाइप होते हैं, कौन सी टरबाइन को किस नाम से जाना जाता है। उनमें से एक होती है Pelton wheel turbine. इसको पढ़ते हैं साथियों, इस पर स्टडी करते हैं Pelton wheel turbine किस प्रकार होती है। अभी आपको बताया था पेन स्टॉक के थ्रू फ्लूइड आएगा साथियों, इस प्रकार से नोजल लगा हुआ होगा, यहाँ कंट्रोलर होगा जो अपनी वाटर जेट है उसे कंट्रोल करने के लिए, ज़्यादा कम करने के लिए उसकी वेलोसिटी को। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं ये रनर लगा हुआ है किसी शाफ्ट पर, इस प्रकार एक्सल जुड़ा हुआ होगा इस पर। तो इस प्रकार ये रनर है साथियों, इस रनर पर बकेट्स लगी होंगी इस प्रकार से। वाटर इस प्रकार स्ट्राइक करेगा इन पर साथियों, और ये इस प्रकार रनर मूव करने चल जाएगा, या कहें आप टरबाइन में हमें मोशन प्राप्त हो जाएगा साथियों। यदि आपको ये रोकनी होगी तो इससे फ्लूइड को आप रोक देंगे इस प्रकार। और यहाँ पर हाइड्रोलिक ब्रेक लगे होते हैं साथियों। इसी प्रकार जो पाइप ये अपना पेन स्टॉक से फ्लूइड है, इधर से अपोजिट डायरेक्शन में आपको फ्लो देगा साथियों। इस प्रकार से यहाँ भी नोजल लगा होगा कंट्रोल करने के लिए, इस पर स्ट्राइक करेगा। इस प्रकार टरबाइन घूम रही है साथियों, तो इस मोशन में तो इधर नीचे की तरफ फ्लूइड आएगा साथियों, इस पर ये ब्रेक देने का कार्य करता है। इसे आप हाइड्रोलिक ब्रेक से भी नाम दे सकते हैं और आप इसको नोजल बोलेंगे साथियों। यहाँ पर भी नोजल लगा हो सकता है, फिर इस, इसको आप बोल सकते हैं ब्रेक नोजल। इस प्रकार से इनके नामकरण होते हैं सिंपल, जैसा आप जानते हैं साथियों। इस प्रकार से आप देख रहे हैं। अभी जो वाटर है इधर उधर ना जाए, डिस्टर्ब ना हो, इसलिए साथियों इसको कवर कर दिया जाता है, जिसको केसिंग कहते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं केसिंग, या इसे हिंदी में आप आवरण कह सकते हैं। यहाँ आप देख रहे हैं नोजल एंड जेट, ये नोजल लगा हुआ है साथियों और ये जेट है, इस पर स्ट्राइक कर रही है जो ये वैन लगी हुई है इस प्रकार से। अब साथियों जो ये वैन लगी हुई है इनमें इस प्रकार से स्ट्राइक करने के लिए एक ऊपर होगी एक नीचे होगी साथियों। इस पर स्ट्राइक करने के लिए बीच में आ जाती है, तो इसके लिए इस वैन को नीचे से कट कर दिया जाता है साथियों। यहाँ से आप देखेंगे इनमें कुछ हॉल होता है इस वाटर जेट को सीधी स्ट्राइक कराने के लिए। यहाँ आप देख सकते हैं जो ये अपने बकेट्स हैं इस प्रकार साइज के होते हैं साथियों। आप इस प्रकार देख सकते हैं कोई स्पेयर बना हुआ है, उसके दो सेक्शन कट कर दिए साथियों। अब एक सेक्शन है, एक सेक्शन को आप ऊपर से देख रहे हैं इस प्रकार से, तो आपको सामने से किस प्रकार नजर आएगा वो इस प्रकार से नजर आएगा। और इसमें एक बीच में स्प्लिटर लगा हुआ होता है जैसा आपको बताया था। अब इसको साइड, साइड से देखेंगे आप साथियों, इस प्रकार से आपको नजर आएगा। अब यही साइड यहाँ पर लगी हुई है बकेट्स की, इसमें से इसका निचला हिस्सा कटा हुआ होता है जैसा बताया था आपको, इसको काट दिया जाता है क्योंकि जो जेट है जिससे सीधी स्ट्राइक कर सके, इस प्रकार से निचला हिस्सा कटा होता है। अब इस पर यहाँ फ्लूइड स्ट्राइक करेगा और इस प्रकार बहकर बाहर चला जाएगा साथियों। स्प्लिटर होता है इस जेट को दो हिस्सों में डिवाइड कर देता है, जो कि लेफ्ट और राइट साइड में वाटर की जेट अपनी डिवाइड हो जाती है। इसको यदि आप यहाँ से कट कर देखें तो आपको ऊपर से इस प्रकार नजर आएगा।
इस प्रकार से कुछ इस प्रकार से आप देख सकते हैं। और बड़ा बनाया जाए इस प्रकार से, ये स्प्लिटर है इसके बीच में, जेट इस पर स्ट्राइक करेगी साथियों इस प्रकार से, कुछ पार्ट इधर चला जाएगा और कुछ इधर चला जाएगा इस प्रकार से एग्जिट, ये एंट्री हो जाएगी, यहाँ एग्जिट हो जाएगा दोनों तरफ साथियों। इस जो बीच में स्प्लिटर लगा हुआ है इस प्रकार इसका कार्य दो हिस्सों में इस प्रकार अपनी जेट को कट कर देना है। इसे इसलिए लगाया जाता है साथियों, वाटर स्ट्राइक करे इस प्रकार से स्ट्राइक करेगा तो इस प्रकार से फैलने लगेगा साथियों। इसके बजाय इसको स्प्लिटर के थ्रू डिवाइड कर दिया जाए तो एक तरह से ग्रेजुअली जाएगा, ये शोरगुल कम होगा, वाइब्रेशन कम होंगे, शांति से फ्लूइड इस प्रकार घूमेगा साथियों इस प्रकार से, तो हमें शांति से पावर अच्छे से ये एब्जॉर्ब कर लेगा और डिस्टर्ब नहीं होंगे, इसलिए इसके दो हिस्से कर दिए जाते हैं। इस प्रकार यहाँ आप देख सकते हैं ये सापट लगी हुई है इसमें बीच में, इसको रनर बोला जाता है, ये बकेट्स हैं। इस प्रकार से सारी जानकारी आपको मिल गई है साथियों। फ्लूइड इस प्रकार टकराएगा, घूम फिर के नीचे डिस्चार्ज हो जाएगा, या इसे आप कहेंगे टेल रेस बोलते हैं इसको, जहाँ से इसका निसरण किया जाता है फ्लूइड को या फिर कहें वाटर को, जहाँ से निकाला जाता है। अब ये सापट घूमेगी साथियों इसकी टरबाइन की, तो यहाँ जनरेटर लगा हुआ होता है, जनरेटर से आप इलेक्ट्रिसिटी ले सकते हैं, जिसका आप इस्तेमाल किसी भी अपने स्पेशल पर्पज़ के लिए कर सकते हैं, यूजफुल बेनिफिट ले सकते हैं। अब यदि इससे रिलेटेड और भी कुछ आप लिखना चाहें साथियों, या इनके बारे में आप लिखना चाहें तो यहाँ आपको स्पेस दे दिया गया है, जैसा आपको बताया जाता है साथियों। नोट्सों में आप बीच बीच में ब्लैंक पेज लगा कर रखें, कुछ स्पेशल नोट्स आपके द्वारा भी कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट जोड़ने चाहें तो आप उन्हें आसानी से जोड़ सकें। उम्मीद करते हैं साथियों वीडियो में दी गई जानकारी आपको अच्छे से समझ में आई होगी। अभी भी आपका कोई कन्फ्यूजन है तो आप हमसे कमेंट कर कर पूछ सकते हैं साथियों। आप चाहें तो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट लिंक आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन मिल जाएगी। वीडियो को अंत तक देखने के लिए, चैनल को सपोर्ट करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नए वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।